Welcome to exam tak. आज है 28 दिसंबर और 28 दिसंबर 2021 के सभी Current Affairs के क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। लैपटॉप पे बना रहा हूँ काफी दिनों के बाद में, बट कोई नहीं, आपको वही कंटेंट वही हूँ मैं, तो मेरी आवाज भी वही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जो किस राज्य से एफ्स्पा को हटाने के लिए जो एक पैनल का गठन किया गया है। पैनल मीन्स कि आप लोग मान सकते हैं कि एक समिति का गठन किया गया है जो विचार करेगी कि नागालैंड से एफ्स्पा को हटाना है या फिर नहीं हटाना है, और इस पैनल को 45 डेज के अंदर अंदर अपनी रिपोर्ट देनी होगी। ठीक है, तो काफी फास्ट ये अपना पैनल काम करने वाला है। ये क्यों अभी ऐसा पैनल बनाया गया? क्योंकि रिसेंट में आपको पता होगा अभी क्या किया गया वहां पर। अगर बात करें नागालैंड में जो एफ्स्पा कानून वहां पर ऑलरेडी है काफी सारे एरियाज में, तो वहां पर जो है मिलिट्री पर्सनल के द्वारा जो है लोकल नागरिकों की हत्या हो गई थी। ठीक है, मतलब जो है फायर कर दिया था वहां पर ओपनली। तो इस कारण से विरोध काफी बढ़ रहा था क्योंकि काफी टाइम से है यहाँ पर, तो इसीलिए ये जो है एफ्स्पा को हटाने का विरोध अब जो है मतलब एफ्स्पा को हटाने का जो है डिमांड काफी ज्यादा हो रहा है नॉर्थ ईस्ट में and specially in the Nagaland state. तो ये अभी किया गया है। यहाँ पर जो पांच सदस्यों वाली ये कमेटी होगी जिसमें असम राइफल्स के डीजीपी, क्योंकि आपको पता होगा नॉर्थ ईस्ट में असम राइफल्स का काफी इंपॉर्टेंट रोल है, प्रदीप चंद्रन नायर जी जो है असम राइफल्स के चीफ हैं। उसके अलावा नागालैंड के चीफ सेक्रेटरी, नागालैंड के डीजीपी और भी एक दो सदस्य होम मिनिस्ट्री से, एंड ये सब जो है इसमें अगर बात की जाए आएंगे। और इस समिति के अध्यक्ष कौन है? जनगणना आयुक्त जो है ना हमारे विवेक जोशी जी, वो हैं इस समिति के अध्यक्ष। और ये पांच सदस्यीय समिति जो है अभी ये बताएगी कि एफ्स्पा को नागालैंड में रखना है या नहीं रखना है। तो आने वाले कुछ टाइम बाद गवर्नमेंट जो है इस पे कुछ न कुछ डिसीजन जरूर से लेगी, ये आपको थोड़ा सा याद रखना है। AFSPA armed forces special power act, इसकी फुल फॉर्म आपको बिल्कुल याद होनी चाहिए, armed forces special power act. Specially 1958 का ये एक्ट है, बट हाँ इसमें काफी सारे अमेंडमेंट्स वगैरह टाइम टू टाइम किए गए हैं, तो ये थोड़ा सा आपको याद रखना है। एफ्स्पा जो है ना वहां पर क्या होता है, फिर सेना को काफी सारे एक्स्ट्रा अधिकार मिल जाते हैं। सेना चाहे जहां पर सर्च कर सकती है, सेना चाहे तो किसी पर गोली भी चला सकती है, इतना पावर होता है। और ये मेनली जो डिस्टर्ब्ड एरिया होता है वहीं पर लगाया जाता है। अभी कुछ जिलों में अरुणाचल प्रदेश में भी है एंड मेघालय से 2018 में हटा लिया था। इसके अलावा जो है मिजोरम वगैरह में अभी भी है ये एफ्स्पा लगा हुआ, जम्मू कश्मीर में भी है काफी सारे एरियाज में, तो ये बात है। नागालैंड की अगर बात की जाए, सीएम कौन है? नेफ्यू रियो है। एंड नागालैंड के वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो जगदीश मुखी साहब है, ये आपको याद रखना। हमारे Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वैसे फ्रेंड्स मैं आपको रोज फोन से बताता हूँ लेकिन वहां पर नहीं बता पाता हूँ। EXAM TAK 2.0 आज 500 सब्सक्राइबर शाम तक हो जाने चाहिए। और इस चैनल का जो एक एक वीडियो ना आप लोग खुद देख लीजिए, भारत की सभी झीलें, टाइगर रिजर्व, रामसर साइट, युद्धाभ्यास 2021 के ग्रैंड स्लैम 2021 के सभी इंडेक्स रैंकिंग, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, ये सारे के सारे जो वीडियो है ना यहाँ से आपके SSC वगैरह हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पूछे नहीं जाएंगे हंड्रेड परसेंट बनेंगे क्वेश्चन। तो आप लोग जो है इन सभी वीडियो को देखिए एंड इस चैनल पर सारे बेस्ट वीडियोज हैं, जरूर से देखिए, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। आज शाम तक 500 सब्सक्राइबर इस चैनल पर होने हैं, ये मैं आपको चैलेंज देता हूँ। चार प्लेलिस्ट हमने बना दिए, पॉलिटी, ज्योग्राफी की, स्टैटिक जीके के एंड टॉपिक वाइज, सभी के सभी आप लोग देख लीजिए, वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट अगर बात करें सेकंड क्वेश्चन की, ये भी एक इंडेक्स से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने होम मिनिस्ट्री ने जारी किया है सुशासन सूचकांक 2021, गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021। एंड यहाँ पर रहे गुजरात टॉप पर, ओवरऑल इंडेक्स में आपको याद रखना गुजरात टॉप पे है, महाराष्ट्र सेकंड पे है एंड गोवा जो है थर्ड रैंक पे है। गुजरात ने 2019 के कंपेयर में जो है 12% का जो है ग्रोथ रेट हासिल की है एंड इसके तहत जो है ये टॉप पर बना हुआ है, थोड़ा सा आपको याद रखना। अब इसमें जो है 10 अलग-अलग जो है एरियाज के 80 के आसपास जो है अलग-अलग जो है इंडेक्सेस, मतलब उनको आधार बनाकर ये इंडेक्स जारी किया है। तो वो सब तो आपको याद नहीं रखना कि जैसे हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, बहुत सारे एनवायरनमेंट हो गया, बहुत कुछ इंडेक्स इसमें जो है अलग-अलग एरिया के तहत मापे गए हैं, जिसके आधार पर गुड गवर्नेंस जो है कि कहाँ की जो है शासन व्यवस्था, कहाँ का जो लोग हैं वो उनको सब कुछ वो फैसिलिटी मिल रही है। तो ये है सुशासन सूचकांक, जिसको जो है 25 दिसंबर को, क्योंकि आपको पता होगा 25 दिसंबर को सुशासन डे भी मनाया जाता है अटल बिहारी जी की जयंती पर। तो ये गुजरात यहाँ पर टॉप पर आए। इस इंडेक्स में आपको ये जरूर पूछा जाएगा कि कौन सा राज्य शीर्ष पर है। गुजरात शीर्ष पे है, महाराष्ट्र टॉप सेकंड पे, गोवा थर्ड पे। ये फिर भी इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर ये याद रखना मिजोरम, नॉर्थ ईस्ट में टॉप पर कौन सा रहा, मिजोरम। एंड इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली जो है यहाँ पर टॉप पर रहा है, तो दिल्ली का भी याद रखना कि केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली टॉप पे है। और बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पर गुजरात ओवरऑल में टॉप पे है। गुजरात की बात कर लेते हैं, गांधीनगर आपको कैपिटल मिलेगी। विजय रूपाणी अभी सीएम नहीं है, अभी कौन है, भूपेंद्र पटेल साहब सीएम है। एंड गुजरात के राज्यपाल कौन है, आचार्य देवव्रत साहब जो है गुजरात के वर्तमान में राज्यपाल हैं। अहमदाबाद अगर बात की जाए, यहाँ का जो है हाई कोर्ट स्थित है, साबरमती रिवर के किनारे स्थित है। सूरत मेट्रो के लिए अभी रिसेंटली जर्मनी के Bank के साथ सहयोग किया गया है, वो भी आपको याद रखना गुजरात में है। और गुजरात के दो सिटी में अभी मेट्रो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, अहमदाबाद में ऑलरेडी चल रहा है और सूरत में अभी स्टार्ट हो जाएगा। सूरत किस रिवर के किनारे, कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, तापी रिवर के किनारे है। नेक्स्ट अगर बात की जाए गुजरात, यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे ये आर्टिकल यहाँ पर Gujarat tops in composite good governance index 2021, यहाँ पर जो सभी की सभी लिस्ट दी गई है। तो यहाँ पर जो उत्तर प्रदेश की रेट कितनी रही है, 8.9% रही है। वैसे उत्तर प्रदेश का यहाँ पर डाला है, बाकी उत्तर प्रदेश का याद रखने की जरूरत है नहीं। ये है home minister Amit Shah and सहकारिता मंत्री भी है, कोऑपरेटिव मिनिस्टर भी प्रेजेंट टाइम में यही है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, हाल ही में महामारी दिवस, महामारी तैयारी दिवस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट डे वालों में बहुत इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसी साल से शुरू हुआ है एंड यूएन द्वारा मनाया जाता है। ये मतलब जो है हाल ही में इस डे को शुरू किया है, आ, क्योंकि जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है, इस तरह की जो पेंडेमिक है फ्यूचर में जब भी आए उसके लिए पहले से तैयारी करे, उसके लिए जो सूचनाओं का आदान प्रदान है उसको और ईजी किया जाए, और भी जो व्यवस्था है ना उसको अच्छा करने के लिए ये जो है जागरूकता के तौर पर महामारी तैयारी दिवस मनाया जाता है और ये 27 दिसंबर को मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, आपको याद ही रखना है। वैसे काफी सारे डे मनाए गए पिछले दिनों में, जैसे 22 दिसंबर को राष्ट्रीय गणित दिवस था, 23 दिसंबर को कौन सा था, किसान दिवस था, 25 को सुशासन दिवस था, ठीक है ना। ये सभी के सभी आपको डे याद रखने हैं। और 27 दिसंबर को फाइनली ये आपको याद रखना है, महामारी तैयारी दिवस जो है यूएन के द्वारा मनाया जा रहा है। यूएन के हेडक्वार्टर्स मिलेंगे आपको New York, New York Hudson river के किनारे स्थित मिलेगी। एंटोनिया गुटेरस जो है अभी यूएन के प्रेजेंट टाइम में महासचिव है, ये आपको याद रखना। 1945 में स्थापना हुई थी। यूएन का डे कब मनाया जाता है, तो ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर, ठीक है, 24 अक्टूबर को जो है यूएन का डे मनाते हैं। बाकी 27 दिसंबर आपको याद रखना महामारी तैयारी दिवस। अब नेक्स्ट है चौथा क्वेश्चन, हाल ही में जो किस संगठन ने हीट अभ्यास का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो हीट अभ्यास है ना, इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किसने किया है, ये क्या है अभी डीआरडीओ ने, आपको याद रखना, ठीक है। डीआरडीओ ने इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है, Defence research and development organisation ने। कहाँ से क्या है, उड़ीसा के चांदीपुर तट से किया है। वैसे डीआरडीओ हर अपना परीक्षण वहीं से करता है या फिर पोखरण से, तो एक ही दो यहाँ के इनके स्टेशन है जहाँ से रेगुलर बेसिस पे ये करते हैं। डीआरडीओ के बारे में आपको पहले ही बता दूं, वैसे आपको पता होगा 1958 में इसकी स्थापना होती है एंड 58 में स्थापना होती है, न्यू दिल्ली में इसके हेडक्वार्टर्स मिलेंगे एंड जी सतीश रेड्डी साहब जो है ये इसके प्रेजेंट टाइम में हेड हैं। वैसे फ्रेंड्स जो है अभी यूट्यूब पे कुछ दिनों से आपका रिस्पॉन्स जो 2.0 चैनल पे काफ़ी अच्छा दिख रहा है और काफ़ी सारे वीडियोज पे जो है काफ़ी अच्छे लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं। तो आने वाले टाइम में मैं जो है लैपटॉप से और भी अच्छे से यहाँ पर जो है 2.0 पर पूरा कोर्स लाने वाला हूँ, ज्योग्राफी एंड पॉलिटी का। नोट्स आपके लिए बन रहे हैं, पॉलिटी के नोट्स बहुत जल्दी मतलब आपको न्यू ईयर पर मिल जाएंगे शायद, ठीक है, 1-2 तारीख को, और वो पीडीएफ मिल जाएगी। हाँ, मतलब राजनीति विज्ञान की जो है 50-60 पेज की पूरी जो पीडीएफ होगी ना, वो इतनी इनफ होगी कि आप लोग SSC वगैरह एग्जाम के लिए उस पर डिपेंड हो सकते हैं। इसी तरह की और भी सब्जेक्ट की जो है पीडीएफ लाई जाएगी। वैसे हमारी जो जीके ई बुक है उसको भी साथ में अपडेट कर दिया जाएगा। अगर बात की उड़ीसा तट से चांदीपुर में जो है ये एकीकृत परीक्षण रेंज है, यानी कि इंटीग्रेटेड फायरिंग रेंज जो है, टेस्टिंग रेंज आईटीआर, वहां से ये स्वदेशी रूप से विकसित है। हीट का मतलब क्या होता है, इसकी फुल फॉर्म याद रखना, high speed expendable aerial target, ठीक है। तो ये एरियल टारगेट को जो है हाई स्पीड से जो है हीट कर सकते हैं और इसका जो है नाम याद रखना हीट अभ्यास जो है उड़ान सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। उच्च सहन शक्ति के साथ बहुत कम ऊंचाई पर भी जो है सबसोनिक गति के जो है प्रक्षेप वक्र का प्रदर्शन किया है। इतनी हिंदी आपको याद नहीं रखनी थोड़ी, इसीलिए मैं जो है ज्यादातर इंग्लिश वर्ड्स का ही यूज करता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा ईजी रहे समझने में। हाँ मैं मानता हूँ हिंदी के लिए ही करंट अफेयर चैनल है, बट हाँ जैसे अब आप लोग ये वर्ड देखिए, मुझे तो बहुत अजीब लगा, ये कौन सा वर्ड है, प्रक्षेप वक्र।
कुछ मतलब नहीं समझ आ रहा है, बट कोई नहीं है ना। जो आपकी इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो मैं नहीं मिस करूंगा, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं वो आपके लिए बन जाएंगे, भले एक दो दिन लेट हो जाए। पांचवा क्वेश्चन है, हाल ही में किसकी पुस्तक है Kashmir the quest for peace in a troubled land. ठीक है, तो कश्मीर पर बुक है और कश्मीर पर बुक इंपॉर्टेंट रहती है, बहुत ही ट्रेंडिंग में रहती है एंड एग्जामिनर के लिए फेवरेट रहती है। और ये क्वेश्चन तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बुक को किसने लिखा, निर्मल चंद्र विज ने लिखा है। आप लोग सोच रहे होंगे भाई साहब ये कौन है, तो आज जो एम एम नरवणे जिस पोजीशन पे है ना, ये 2002 से 5 पर रह चुके हैं। मतलब कि ये हमारे आर्मी चीफ थे सिंस 2002 टू 2005, मतलब 2002 से 5 के बीच में जो है ये हमारे आर्मी चीफ रहे थे और अभी रिटायर्ड है, 76 के आसपास में एज है इनकी। और कश्मीर के बाद कश्मीर के लिए इनका बहुत ही अल्टीमेट नॉलेज है। करगिल वॉर में ये जो है हमारे बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था उन्होंने, अगर बात की उन्होंने उस टाइम, क्योंकि आपको पता होगा 2002 में आर्मी चीफ बने तो जस्ट उनसे पहले जो है ना ये आर्मी में बहुत ही टॉप पोजीशन पे थे निर्मल चंद विज। तो इनको काफी कुछ नॉलेज है। कश्मीर पर ये बुक लिखी है, Kashmir the quest for peace in a troubled land. M M Naravane अभी आर्मी चीफ है, लेकिन निर्मल चंद्र विज की ये बुक आपको याद रखनी है, मोस्ट इंपोर्टेंट वाली नोट बना लो। अगर बात की जाए सुब्रमण्यम स्वामी जी की चाइना पर एक बुक आई थी एंड अभी जो है रिसेंटली शशि थरूर की बुक आई थी एक। इसके अलावा अगर बात की जाए चेतन भगत की, ये 4 से 5 ऑथर्स की आपको बुक्स याद रखनी है। मैं लिस्ट बनाकर दूंगा बहुत जल्दी वेबसाइट पे। आप लोग वेबसाइट को बिल्कुल भी विजिट नहीं करते हैं, वेबसाइट exam tak पर जाएंगे आप लोगों को इस तरह से कैटेगरी मिलेगी, static GK, polity, geography, current affairs and यहाँ पर आप लोग जाकर जरूर से देखिएगा। जैसे मैं आपको बता दूं, आप लोग तो नहीं देखते होंगे, आधुनिक इतिहास का जो है मैंने स्टार्ट कर दिया, भारत में यूरोपियों का आगमन, कर्नाटक का युद्ध, प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध, ये सभी आपने देखे या नहीं देखे, जरूर से देखना, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सभी के सभी देखना एंड वेबसाइट को विजिट जरूर से करना, ठीक है ना। अब नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर वेबसाइट को जब भी आप लोग को टाइम मिले आप लोग एक बार चेकआउट जरूर से कीजिए। नेक्स्ट अगर बात की जाए यहाँ पर जो सिक्स्थ क्वेश्चन, ये है आरबीएल Bank के नए एमडी एंड सीईओ कौन बने हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरबीएल Bank के जो है ये नए एमडी एंड सीईओ कौन बने, ये बने अगर बात की जाए राजीव आहूजा, ठीक है, राजीव आहूजा का नाम याद रखना, विश्ववीर आहूजा की जगह ये बने हैं अभी नए Bank. आरबीएल Bank पे अभी आरबीआई ने काफी कुछ जो है इसकी पॉलिसीज वगैरह पे स्टेप्स लिए हैं, इसलिए चर्चा में है ये पूरा का पूरा आरबीएल Bank. और इसकी स्थापना हुई थी 1943 में, वैसे यूको Bank की भी स्थापना 1943 में होती है इन the Kolkata. Headquarters मिलेगा इन the Mumbai. और अपनों का घर, अपनों का Bank जो है ये टैगलाइन है, टैगलाइन याद रखने की जरूरत है नहीं वैसे, अपनों का Bank ये इसकी टैगलाइन है। ये दो पॉइंट जरूर से याद रखना एंड राजीव आहूजा का नाम याद रखना, ये अभी जो है आरबीएल Bank के नए एमडी एंड सीईओ हैं। वर्तमान में कौन क्या की वीडियो आ रही है आपको 31 दिसंबर या फिर 1 जनवरी को मिल जाएगी, और वहां पर मैं आपको बताऊं तो आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी ये सभी एमडी सीईओ वगैरह सबकी। दिनेश कुमार खरा साहब एसबीआई के हैं एंड शांतिलाल जैन जो है ये इंडियन Bank के हैं।
नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन, हाल ही में जो है विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? ये किया जाएगा ग्वालियर में। जाहिर सी बात है, ऑप्शन देखते हैं आपको पता चल जाएगा एमपी का कौन सा सिटी है, क्योंकि अगर बात की जाए तानसेन, आपको याद रखना है तानसेन अवार्ड दिया जाता है और वो अवार्ड जो है मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट के द्वारा ही दिया जाता है। तो इसी तरह से विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन जो है अभी मध्य प्रदेश के ग्वालियर में किया जा रहा है। ये आपको थोड़ा सा याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगर बात किए, अच्छा ये किस रिवर के किनारे, चंबल रिवर के किनारे है ग्वालियर। ये भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ग्वालियर चंबल के किनारे। कोटा जो है राजस्थान का वो भी चंबल के किनारे है। नदियों के किनारे शहर की लिस्ट मैंने डाल रखी है, स्टैटिक्स जीके में जाना आपको, या फिर ज्योग्राफी वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगी सभी रिवर्स के किनारे। बाकी वीडियो 2.0 पर बहुत जल्दी आ जाएगी। नेक्स्ट है 27 दिसंबर को हाल ही में जो है राज्यसभा के सांसद महेंद्र प्रताप जी की डेथ हो गई है और 7 से 8 बार राज्यसभा के सांसद रह चुके थे, एक बार लोकसभा में भी सांसद रह चुके थे, तो काफी सीनियर पर्सनल थे इन द पार्लियामेंट और इनकी डेथ हो गई काफी लंबी इलनेस के बाद में, आपको याद रखना है। ये बिहार राज्य से थे एंड जेडीयू पार्टी जो है जनता दल यूनाइटेड उससे संबंधित थे और इनकी हाल ही में डेथ हो गई। बिहार से राज्यसभा के एमपी थे ये, जिनकी रिसेंट में डेथ हो गई, आपको याद रखना। महेंद्र प्रसाद जो है ये राज्यसभा के सांसद थे, ये जरूर से पॉइंट पूछेंगे, तो जेडीयू याद रखना, बिहार याद रखना और राज्यसभा के सांसद थे। बस अब ये थे आज सभी के सभी क्वेश्चन। बिहार के बारे में चलो जान लेते हैं। बिहार की अगर बात की जाए, नीतीश कुमार बिहार के सीएम है और नीतीश कुमार किस राजनीतिक दल से आते हैं, तो ये जेडीयू से ही आते हैं। इनके अलावा अगर बात की जाए तो फागू चौहान जो है ये बिहार के राज्यपाल है वर्तमान में, पटना कैपिटल है जो कि सोन और गंगा रिवर के किनारे स्थित है। अब नेक्स्ट बात करते हैं, अगर बात की जाए आगे बढ़ने से पहले सामान्य ज्ञान, ये जो 2021 की ई बुक है ना, ये आप लोग जरूर से खरीद लेना। 50 पेज की है, अ, मतलब जो है, एंड यहाँ पर जो है 50 पेज की नहीं है, यहाँ पर जो है 90 पेज की है, 50 टॉपिक है इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो सभी के सभी आप लोग देख लीजिएगा, काफी दिन हो गए, कभी मैं नहीं बोलता हूँ, लेकिन हाँ लिंक हमेशा रहता है, आप लोग खरीदते नहीं हो। 25 रुपए की है, आपको काफी कुछ अल्टीमेट नॉलेज मिलेगा, खरीद सकते हैं। बाकी काफी जल्दी इसको भी अपडेट किया जाएगा। अब है आज का क्वेश्चन आप लोगों के लिए। आज के क्वेश्चन पर जाने से पहले exam tak 2.0 पर ये क्वेश्चन का आंसर देते हैं आप लोग इस चैनल पर जाना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ये भारत की प्रमुख झीलें, ये वीडियो जरूर से देखना, कल ही अपलोड हुआ है शाम को 5 बजे टाइगर रिजर्व का, और बाकी जो भी वीडियो आपने नहीं देखे जरूर से देखना, काफी इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग वीडियो है, ट्रिक से भी मैंने समझाया है। बाकी मैं ट्रिक का यूज कम करता हूँ, बट हाँ आप लोगों के लिए ट्रिक भी बनाई है मैंने। आज का क्वेश्चन है कि जगन्नाथ रथ यात्रा को किस राज्य ने राज्य उत्सव घोषित किया? तो राज्य उत्सव स्टेट फेस्टिवल जो है ये किस राज्य ने घोषित किया है? लिंक मतलब जो है सॉरी कमेंट कीजिए एंड इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।